देली के अंदर अब धीरे धीरे करोना की स्थिती बहतर होती जा रही है उसी को देखते वे पिछले हफ़ते से हम लोगों ने अनलॉक करने की प्रक्रिया शुरू की थी ये ज़रूरी है कि अगर करोना की स्थिती बहतर हो रही है तो अर्थ वेवस्था को वापस पट्री पे लाना भी बहुत ज़रूरी है पिछले हफ़ते हमने कंस्ट्रक्शन वरकर्ज और फैक्ट्री ये दो सेक्टर्स खोले थे पिछले एक हफ़ते से construction activities और factory दोनों खुले हुए है लेकिन करोना की स्थिती अभी control में है पिछले 24 घंटे में लगबग 400 के करीब case आए है 500 से भी कम हो गए अब cases 400 के करीब cases आए है और 0.5% के करीब positivity बची है संक्रमंदर बची है तो स्थिती काफी control में है और भगवान करें ऐसे control में रहे तो ये वाला जो lockdown पिछले हफ़ते एलान किया था वो सो मवार को सुभे 5 बजे तक है उसके आगे भी lockdown जारी रहेगा लेकिन काफी सारी और activities में रियायत दी जा रही है उनको खोला जा रहा है एक तो जितने बाजार हैं malls हैं उनको खोला जा रहा है odd even के basis पे कि आधी दुकाने एक दिन खोलेंगी आधी दुकाने दूसरे दिन खोलेंगी आधी दुकाने एक दिन आधी दुकाने दूसरे दिन 10 बजे से सुबे 10 बजे से शाम को 8 बजे तक दुकान नंबर के हिसाब से और डिवन के हिसाब से दुकाने खोले जाएंगी दूसरा जितने दिली में सरकारी दफतर हैं उन सरकारी दफतरों में ग्रूप A आफिसर्स जो हैं वो 100% काम करेंगे और ग्रूप बाकी उसके नीचे वाले जो हैं वो 50% काम करेंगे लेकिन जो essential services में काम करने वाले करमचारी हैं वो 100% काम करेंगे और हर HOD decide करेगा कि किसको essential service कहना है और किसको 50% करना है और किसको 100% करना है जितने private offices हैं उन सभी private offices में 50% manpower के साथ वो खोले जा सकते हैं और लेकिन कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग work from home करें और अपने private offices कोशिश करें अपने time को stagger करने की कि ताकि सब लोग एक साथ सड़क पे ना आएं दूसरी जो stand-alone shops हैं और जो essential services प्रवाइड करने वाली shops हैं वो और इवन के basis पे नहीं वो रोज खुलेंगे दिल्ली मेट्रो 50% capacity के उपर चालू की जा रही है और e-commerce के जरीए जो सामान बेचने की प्रक्रिया है वो चलू रहेगी तो मोटे मोटे तोर पे ये चीजों की रियायत दी जा रही है और मैं उम्मीद करता हूँ इसके बाद देखेंगे कि आने वाले हफ़ते के अंदर भी करोना की स्थितिय अगर काबू में रही तो और कई सारी activities को फिर उसके अगले हफ़ते खोलेंगे